हेलो एंड welcome है दोस्तों आप सब लोगों का Tech MM पर एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं वीवो का V19, जो कि बहुत ही बढ़िया फोन है और बहुत एक्साइटिंग फीचर के साथ आता है। इसके दो वेरिएंट आज ही लॉन्च किए गए हैं, जो है आठ जी बी रैम और one twenty eight G B storage में, जिसका प्राइस है सत्ताईस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, और दूसरा है आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ, जिसका प्राइस है इकतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। तो खैर दोस्तों मेरे पास जो मॉडल है वो आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज वाला है। बॉक्स इसका कुछ इस तरीके का दिखता है, जैसा कि आप देख सकते हैं काफी सारे फीचर यहां पर डिस्क्राइब किए गए हैं, पर वीडियो के अंदर हम सारी चीजों की बात करने वाले हैं। जल्दी से ओपन करते हैं अपने बॉक्स को और मैं दिखाता हूं आपको कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पे कैमरे के लेंस को काफी ज्यादा हाईलाइट किया गया है, इसकी ब्रांडिंग काफी की गई है, इसका मतलब इसका कैमरा जो है काफी अच्छा होने वाला है। सबसे पहले देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है। आपको मिल जाता है कुछ पेपर वर्क, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं। सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है आपको यहाँ पर, और मिल जाती है हमें सी टाइप केबल। जी हाँ दोस्तों, ये जो फोन है वो सी टाइप केबल को सपोर्ट करता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि अब सी टाइप टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा जो है इस टाइम चलन में है, और ये बहुत अच्छी चीज़ है कि इन्होंने सी टाइप जो पोर्ट है यहाँ पे दिया है। अब देख लेते हैं हमें क्या मिलता है। हमें केस मिल जाता है अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए। ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है जो हमेशा मैं कहता हूँ कि हर कंपनी को करना चाहिए, क्योंकि हमें अपने फ़ोन की प्रोटेक्शन चाहिए होती है और बॉक्स के अंदर हमें ये चीज़ मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया है। और ये रहा दोस्तों फाइनली हमारा Vivo V19, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। हम जल्दी से अभी इसको अनरैप करेंगे, पर पहले देख लेते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या चीज़ें हमें मिल जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें मिल जाता है वीवो का फ्लैश चार्ज 2.0। ये फोन दोस्तों फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और 70% बैटरी को सिर्फ 40 मिनट में चार्ज कर सकता है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। साथ में हमें वीवो की एयरफोन भी मिल जाती है जो हमें नॉर्मली अभी फोनों में नहीं मिलती है। इससे एक चीज़ तो पता चल जाती है कि हमें 3.5 का जो जैक है इस फोन के अंदर देखने को मिलता है। ये बॉक्स खाली हो गया, इसे साइड कर देते हैं और ये आ गया हमारा Vivo V19। तो चलिए जल्दी से करते हैं इसको अनरैप। तो ये रही दोस्तों हमारी फर्स्ट लुक Vivo V19 की। सबसे पहले आप गौर करेंगे कि इसकी स्क्रीन जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी है और बिल्कुल बेजल तो ऐसा कि जैसे नजर ही नहीं आ रहे हैं, और ड्यूल कैमरा डिजाइन यहाँ हमें देखने को मिलता है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। तो अगर हम बॉडी की यहाँ पे बात करते हैं तो इसका जो वेट है 186 ग्राम का है। इसकी बैक 6 जनरेशन गोरिल्ला ग्लास से बनी है। 3D glass body design इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। और अगर हम स्क्रीन की बात करते हैं तो 6.4 इंच की डुअल आई व्यू डिस्प्ले इसमें देखने को मिलती है। लिव्ड Super AMOLED Display का इसमें इस्तेमाल किया गया है। फुल एच डी स्क्रीन है दोस्तों और पूरी तरह से बेजल है, आपको बेजल बिल्कुल भी नजर नहीं आते हैं। और यहाँ पे आपको बताऊं कि जो इसका जो स्क्रीन है वो latest E3 OLED से बनी है, तो ये चीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। दोस्तों बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसके अंदर लगा है Qualcomm Snapdragon 712, जो कि आपको गेमिंग होगी, आपकी मल्टीटास्किंग होगी, या कोई भी आप टास्क करते हैं फ़ोन के ऊपर वो बहुत अच्छे तरीके से हैंडल करता है। अब बात करते हैं इसकी रैम की, तो एट जी बी रैम इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। और अगर हम बात करते हैं इसकी स्टोरेज की, तो इसके अंदर आपको one twenty eight G B.
या फिर two fifty six G B variant देखने को मिलता है, डिपेंड ऑन कि आप किस फोन के साथ जा रहे हैं। दोनों में आपको 8 GB Ram देखने को मिलती है। बात करते हैं इसकी बैटरी की, तो 4500 mAh की बैटरी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, 33 वोट Vivo flash charge 2.0 को भी सपोर्ट करता है। तो 70% जो आपकी बैटरी है वो चार्ज हो जाती है सिर्फ 40 मिनट के अंदर। तो ये बहुत ही ज़्यादा चीज़ कूल है कि आप अपनी बैटरी को बहुत फास्टली तरीके से चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके Camera की, जो इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, तो उसका अगर हम रियर Camera की बात करते हैं उसके अंदर हमें चार कैमरे देखने को मिलते हैं, फोर Camera सेटअप देखने को मिलता है। जो मेन Camera है वो 48 मेगापिक्सल का, जिसका एपर्चर है f1.79। उसके अलावा दोस्तों 8 मेगापिक्सल का Wide एंगल लेंस मिलता है, जिसका एपर्चर है 2.2। इसके अलावा दोस्तों बोके लेंस मिलता है हमें 2 मेगापिक्सल का, जिसका एपर्चर जो है 2.4 है। इसके अलावा 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस भी देखने को मिलता है, जिसका एपर्चर जो है f2.4 है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे हमें सीन मोड देखने को मिलते हैं, Camera के डिफरेंट डिफरेंट मोड हमें देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में इस वीडियो में हम आगे भी बात करने वाले हैं। तो मैं आपको सारे के सारे सैंपल दिखाने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं फ्रंट Camera की, तो फ्रंट में हमें मिलता है 32 मेगापिक्सल का मेन Camera और साथ में हमें एक और Camera मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का, और ये कैमरे भी जो है बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो आगे मैं आपको सारी की सारी चीजें दिखाने वाला हूं। दोस्तों बात करते हैं इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो इसमें हमें मिलता है फन टच ओएस, जो कि एंड्रॉइड 10 के ऊपर बेस्ड है और बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म करता है। अब ये तो बात होगी दोस्तों स्पेसिफिकेशन की। अब फोन में क्या क्या खास है वो मैं आपको यहां पर दिखाने वाला हूं। दोस्तों एक तो इसका लुक जो है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है, जो ड्यूल Camera Design सामने दिया गया है इसको काफी ज्यादा अच्छा फील देता है। 32 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल के दो कैमरे हमें सामने देखने को मिलते हैं, जो काफी बढ़िया फोटो जो है आपकी लेते हैं। और पीछे से फोन काफी ज्यादा प्रीमियम फील होता है। यहाँ पर सुपर शाइनी है और खास तौर पे ये जो है फोन जो Mystic Silver कलर इसका जो आता है वो इतना ज्यादा अच्छा है। दो कलर इसमें आपको देखने को मिलते हैं, एक तो Piano Black है, दूसरा Mystic Silver है। तो मेरे पास Mystic Silver है, बहुत ही प्यारा दोस्तों लगता है, सुपर शाइनी जो है आपको फील होता है और साथ में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी मिलता है, तो ये खैर काफी बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है। दोस्तों पीछे की तरफ जो ये सरफेस है जिसमें कि Camera को फिट किया गया है ये बहुत ही ज्यादा अच्छा है, उसको काफी ज्यादा प्रीमियम लुक देता है। कैमरे मैंने आपको सारे बताई हैं कि 48 मेगापिक्सल का मेन Camera, 8 मेगापिक्सल का Wide एंगल, 2 मेगापिक्सल का बोके और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस जो हमें यहाँ देखने को मिलता है। और सारे के सारे कैमरे जो हैं वो काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं। आगे मैं आपको सारे सैंपल दिखाने वाला हूं। अब यहाँ पे बस थोड़ा सा ये रहता है कि जो सुपर शाइनी फोन रहते हैं उसके ऊपर फिंगरप्रिंट जो है काफी ज्यादा आते हैं, इसलिए आप केस इसके ऊपर लगाइएगा जिससे कि फिंगरप्रिंट वगैरह जो है इस फोन के ऊपर ना आए। यहाँ पे अगर राइट हैंड साइड में बात करें तो वॉल्यूम रॉकर और साथ में पावर बटन आपको देखने को मिल जाता है। अब एक चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि कितना ज्यादा जो साइडों से इस फोन जो है कर्वी है, काफी कर्व Design इसके अंदर देखने को हमें मिलता है। 3D Glass Body मैंने आपको पहले ही बताया कि इस फोन में देखने को मिलती है। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको देखने को मिल जाता है सिम स्लॉट, तो यहाँ पर आप दो सिम डाल सकते हैं और अगर आप अपनी मेमोरी को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो मेमोरी कार्ड जो है वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। अब चलिए जल्दी से अपने फोन को ऑन कर लेते हैं, बूट कर लेते हैं, उसकी सारी सेटिंग वगैरह जल्दी से कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ जो फोन के और जो एक्साइटिंग फीचर हैं वो कैसे हैं। तो सारी चीज़ें हम डिटेल में यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ।
और सारा का सारा जो First Impressions है वो आपको यहाँ पे आज देने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने जल्दी से इसको सेटअप कर लिया। सेटअप में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी आप इस फ़ोन को सेटअप कर सकते हैं। ओके, तो अब हमारा जो फ़ोन है ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा वीवो का V19। तो स्क्रीन अगर आप देखेंगे पहली नज़र में आपको आप देख सकते हैं कि स्क्रीन कितनी ज़्यादा मैसिव है इसकी और बेजल बिल्कुल भी नहीं है, तो इसको काफ़ी अच्छी लुक देते हैं। और फ़ोन अभी तो फिलहाल बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है, काफ़ी स्मूथ जो है इसकी परफॉर्मेंस यहाँ पर है। ऊपर की तरफ यहाँ पे जो Camera है पूरी तरीके से विजिबल हो जाता है, पर अगर आप डार्क वॉलपेपर का यूज़ करेंगे तो ये इतना ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं रहेगा। नीचे की तरफ से आप देख सकते हैं बेजल कितने ज़्यादा कम है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें तो स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर निकल कर आती है। तो और देखते हैं कि फ़ोन के अंदर में क्या क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे गूगल की सारी ऐप्स वगैरह काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज की गई हैं। उसके अलावा यहाँ पर हमें मैनेजर मिल जाता है, उसके अलावा वीवो का स्टोर मिल जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारी थीम्स आपको मिल जाती हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जो थीम्स हैं वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे गेम सेंटर आपको मिल जाता है। तो ये बहुत बड़े गेम सेंटर में आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं और आपकी गेम को जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज कर लेता है। अगर आपको यहाँ पे सीपीयू जीपीयू टेम्परेचर देखना है तो वो भी दोस्तों आप यहाँ पर कर सकते हैं। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं किड्स मोड की। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और ये अच्छी बात है कि उन्होंने प्री लोडेड दिया है कि आप आपका जो मेन ऐप्स है, अगर आप बच्चों को फ़ोन देते हैं तो मेन ऐप्स ही रहेंगी और आप उसको लॉक लगा सकते हैं, तो बच्चे ज़्यादा चीज़ों को छेड़ेंगे नहीं। ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मेरे को यहाँ पे लगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने डार्क वॉलपेपर लगाया हुआ है तो Camera मेरा इतना ज़्यादा विजिबल नहीं हो रहा। कलर इसके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, बिल्कुल पॉप होते हैं, तो आपका जो भी आइकन्स वगैरह हैं आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है देखने में फील देते हैं। स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है जैसा कि आप देख सकते हैं। मतलब मुझे नहीं लगता कि धूप वगैरह में किसी भी टाइप की यहाँ पर दिक्कत होने वाली है। मुझे तो खैर किसी भी तरह की कोई दिक्कत यहाँ पर देखने को पेश नहीं आई। अगर हम सेटिंग में जाते हैं तो आपको मेन मेन जितनी भी सेटिंग्स है वो सारी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से दोस्तों इसको यहाँ पे मैनेज किया गया है। यहाँ पे आपको मोटर बाइक मोड मिल जाता है, अल्ट्रा गेम मोड मिल जाता है, इसमें आप स्क्रीन कैप्चर हो गया, वॉइस चेंजर कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट जो है वो अपना यहाँ पर लगा रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना ज़्यादा फास्ट ये वर्क करता है। अगर आप इसके डिफरेंट डिफरेंट थीम्स चेंज करना चाहते हैं, इसके डायनेमिक इफेक्ट चेंज करना चाहते हैं, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कूल लगते हैं इस तरह के जो इफेक्ट रहते हैं। और फिंगरप्रिंट सेंसर आप देख लीजिए कितनी जल्दी कितना फास्ट इसका खुलता है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने जितनी बार भी इसको ओपन किया बहुत अच्छे तरीके से ओपन होता है। और यहाँ पे नेट सर्फिंग हो गई या कोई भी चीज़ ऐसी हो गई जो भी मैंने यहाँ पे की है, सारी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करती है। स्क्रीन मैं कहूँगा इसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। अगर आप यहाँ पर एंटरटेनमेंट के पर्पज़ से देख रहे हैं, आप नेटफ्लिक्स बहुत देखते हैं, आप यूट्यूब बहुत देखते हैं, आप अमेजॉन प्राइम बहुत देखते हैं, तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा आपको जो वीडियो में मज़ा देने वाला है। इसमें जो हमें लिव Super AMOLED Display देखने को मिलती है उसके कलर बिल्कुल पॉपअप होते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस वगैरह इसके ऊपर देखी तो मतलब अलग ही अल्टीमेट जो है कलर इसके आ रहे थे। अब यहाँ पे थोड़ा सा ड्यूल जो Camera Design है वो यहाँ पे आपको थोड़ा सा Camera होल यहाँ पे दिख रहा होगा, पर वो इतना ज़्यादा नोटिस नहीं होता। शुरू में एक दो बार हो सकता है पर बाद में इतना ज़्यादा नोटिस जो है वो नहीं होता है। पर मेन चीज़ है इसके कलर बहुत अच्छे आते हैं। तो जैसे कि फ़ोन एचडीआर को भी सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वीडियो एचडीआर को सपोर्ट करते हैं, यहाँ पे एचडीआर प्रॉपरली लिखा हुआ आ रहा है। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है जो ये फ़ोन सपोर्ट करता है।
अब दोस्तों सबसे बड़े पॉइंट की यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ वो है इसका Camera. दोस्तों इसके Camera में आपको इतने सारे फीचर मिल जाते हैं कि मतलब आपको मजा ही आ जाएगा Camera को यूज करने का। ऊपर और नीचे की तरफ यहाँ पे काफी सिंपल यूजर इंटरफेस रखा गया है। अब यहाँ पे अगर आप कोई भी फोटो इससे नॉर्मली भी क्लिक करते हैं तो इतनी ज़्यादा अच्छी आती है। अब यहाँ पे आप लेंस में जाते हैं, Super Wide Angle हो गया, बोके हो गया, सुपर माइक्रो आपको फोटो के अंदर देखने को मिलता है और इनके डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में आप डिफरेंट डिफरेंट यूसेज कर सकते हैं। इसकी अगर बात करें दोस्तों Wide एंगल लेंस की, इतना बढ़िया Wide एंगल लेंस यहाँ पे super wide angle lens work करता है। आप देखते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे वाइड कर दिया है इसने। इसका जो Wide एंगल लेंस है वो तकरीबन 105 डिग्री तक वाइड कर सकता है, जो कि नॉर्मल फोनों से तकरीबन 25 डिग्री वाइड जो है एक्स्ट्रा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आप इमेजेस में देख सकते हैं इतने अच्छे तरीके से जो है वाइड करता है, बहुत आप देख सकते हैं इस इमेज के अंदर कितना ज़्यादा जो है इतने वाइड कर दिया है। उसके अलावा दोस्तों मैं यहाँ पे अगर बात करता हूँ इसके बोके की, इसका जो बोके है वो भी ज़्यादा कम, काफ़ी कमाल का। पोर्ट्रेट लेते हैं तो पोर्ट्रेट तो अच्छी आती है, पर इसका जो नॉर्मली बोके है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऐसा लग रहा है कि मैंने डीएसएलआर से पिक्चर को क्लिक किया है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से जो बोके है वो यहाँ पर जो है ये पिक्चर क्लिक करता है। उसके अलावा सुपर माइक्रो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि मुझे माइक्रो वैसे भी खींचना काफ़ी पसंद है। तो अगर आप बहुत क्लोजअप शॉट लेना चाहते हैं और बहुत ही पास में जाके अगर शॉट लेना चाहते हैं तो ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। आप देख सकते हैं कि इतना पास जाकर आप शॉट ले पाएंगे, कितनी कितनी छोटी छोटी चीज़ों को आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये सारे शॉट मैंने इस फ़ोन से लिए हैं और कितने अच्छे तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने शॉट को लिया है। अब यहाँ पे दोस्तों नाइट मोड जो है इसका वो भी काफ़ी औसम है, क्योंकि अंधेरे में कई बार फोटो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आती है। तो यहाँ पे इसका जो Super Night Mode है इतना ज़्यादा बढ़िया है कि मतलब कितना भी अंधेरा हो पर जो पिक्चर क्लिक करता है वो बहुत अच्छी क्लिक करता है। अब यहाँ पे कितना ज़्यादा अंधेरा था पर फिर भी इसने काफ़ी अच्छी पिक्चर क्लिक की है। अब यहाँ पे इस सब्जेक्ट को हम देखते हैं कि यहाँ पर कितना ज़्यादा अंधेरा है और बिल्कुल नजर नहीं आ रहा, पर जैसे हम फ़ोन को यहाँ पर लेकर आते हैं तो इसका जो Super Night Mode है वो इतने अच्छे तरीके से इसको ऑप्टिमाइज करता है। और यहाँ पे आप पिक्चर आप देख सकते हैं किस तरीके की पिक्चर यहाँ पर आई है। और ये रियर एंड बोथ जो फ्रंट है दोनों में काम करता है। अब यहाँ पे काफ़ी अंधेरा है, पर जैसे मैं इससे पिक्चर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसने नाइट मोड ने यहाँ पे वर्क किया है। और यहाँ पे ये बिल्कुल भी लाइट नहीं थी, आपको लग रहा होगा लाइट है, पर ये जो सारा कमाल है इसके नाइट जो मोड का है उसकी वजह से इसके कलर इतने अच्छे आ रहे हैं। तो ये सारी जो इमेजेस हैं मैंने बिल्कुल अंधेरे में इस टाइप से खींच खींची हैं, तो काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पर आई हैं। उसके अलावा पोर्ट्रेट की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये पोर्ट्रेट लेता है। यहाँ पे मैंने कुछ सब्जेक्ट रखे थे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्या कलर्स आ रहे हैं इसके, मतलब पूरे अच्छे तरीके से डीएसएलआर को मात कर सकता है। यहाँ पे डिपेंड कि आप कैसे उसको पिक्चर को क्लिक कर रहे हैं, तो मतलब इसका जो पोर्ट्रेट है वो तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। तो काफ़ी सारे मैंने यहाँ पे इमेजेस खींचे थे, कुछ इमेजेस मैं यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं। उसके अलावा यहाँ पे Super Wide Angle भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है पोर्ट्रेट के अंदर भी। तो अगर आप पोर्ट्रेट में अगर Wide एंगल शॉट लेना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर ले पाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से जो है शॉट्स यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर मैंने एक पिक्चर रखी हुई है, तो आप देख सकते हैं कैसे जो कलर इसके यहाँ पर आए हैं। और अगर आप पोर्ट्रेट में बोके लेना चाहते हैं तो उसका भी आपको मिल जाएगा यहाँ पे ऑप्शन, तो वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो इस तरह के काफ़ी सारे मोड मिलते हैं। अब यहाँ पे हमें ये वाला मोड देखने को मिलता है, इसके अंदर आप जो है ब्यूटी रिलेटेड, जैसे कि आप मान लीजिए अपनी स्किन को आप वाइट करना चाहते हैं, अपने फेस को थिन करना चाहते हैं, आइज़ को कुछ और करना चाहते हैं, फोरहेड को कुछ करना चाहते हैं, सारे ऑप्शन मिल जाते हैं।
स्लिम करना चाहते हैं अपने हेड को, बॉडी को या शोल्डर को, ये सारे के सारे ऑप्शन मिलते हैं। मैं आपको फ्रंट कैमरा में ये सारे यूज़ करके दिखाऊंगा। अब वीडियो की बात करते हैं तो इसकी जो वीडियो जो भी आप इसे शूट करेंगे बहुत ज़्यादा स्टेबल रहती है। आप देख सकते हैं तो मैं नॉर्मल वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद जो मैं अल्ट्रा वाली वीडियो बनाऊंगा उसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा जो है स्टेबल रहता है। तो अल्ट्रा स्टेबल जो मोड है इसके अंदर बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है, मतलब बिल्कुल भी जो शेकीनेस है ना वीडियो के अंदर वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। दोस्तों बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा इसकी बहुत अच्छी फोटो खींचता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या बोके इफेक्ट यहाँ पर आया हुआ है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे Wide एंगल का आपको ऑप्शन मिलता है फोटो या वीडियो दोनों में, तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा वाइड कर देता है। आप चाहे फोटो शूट कर रहे हैं चाहे आप वीडियो कर रहे हैं, पर इसका जो फ्रंट में जो सेल्फी कैमरा जो वाइड खींचता है ना वो ज़बरदस्त खींच लेता है दोस्तों। उसके अलावा अगर आप बोके यहाँ पे लेना चाहते हैं या फिर आप बोके से वीडियो या फोटो लेना चाहते हैं तो वो भी ये काफ़ी कमाल की देता है। आप देख सकते हैं ये वाली पिक्चर में कितना बढ़िया बोके यहाँ पर आया हुआ है। और अगर आप Wide एंगल से अगर यहाँ पे हम वीडियो लेते हैं, आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं, ये सब करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये काफ़ी कारगर सिद्ध होता है। अब यहाँ पे दोस्तों फेस ब्यूटी की बात करते हैं, यहाँ मैं आपको बता रहा था जो मैंने आपको रियर कैमरा में दिखाया था, तो सेम आप फ्रंट कैमरा के साथ भी कर सकते हैं। आप अपनी नाक को, अपने जो को जैसा करना चाहें आप कर सकते हैं। तो इस फोन का एक काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि है Pose Master. दोस्तों ये बहुत ही कमाल का फीचर है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट पोजेज ले सकते हैं, सेल्फी ले सकते हैं, कैजुअल, कपल्स, फ्रेंड्स, जैसा आप लेना चाहें दोस्तों आप ऐसी पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। आपको ये पोज दे देता है, आपको अपनी जो पिक्चर है इस पोज के बीच में क्लिक करनी होती है और इतने बढ़िया शॉट्स जो हैं वो आपके आते हैं। आप कपल में लेना चाहते हैं, फ्रेंड्स में लेना चाहते हैं, तो आप बहुत ही ज़बरदस्त तरीके की फोटो जो है यहाँ पे ले सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस तरीके के काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट पोजेज रहते हैं। उसके अलावा Art Portrait Video ये जो है दोस्तों कमाल की, आप देख सकते हैं पीछे का पूरा बैकग्राउंड जो है ब्लैक एंड व्हाइट हो गया और मेरी पिक्चर किस तरीके की आ रही है। तो आप ऐसे व्लॉगिंग करना चाहते हैं या इस तरह का जो आपको फिल्टर पसंद आते हैं तो दोस्तों ये बहुत कमाल का है और ये बोके को भी सपोर्ट करता है, तो इसकी जो बोके है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। उसके अलावा दोस्तों अगर आप जैसे नॉर्मली क्या होता है ना हमें Wide एंगल में लेना रहता है, तो अगर आप Wide एंगल में भी लेना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं और देख सकते हैं कितना ज़्यादा वाइड जो है यहाँ पे हो गया है। इसके अलावा ये ओरा स्क्रीन लाइट इसकी बहुत ज़्यादा बढ़िया, जब आप अंधेरे में सेल्फी लेते हैं तो कई बार क्या होता है कि लाइट इतनी ज़्यादा नहीं होती है तो आपकी पिक्चर बहुत नॉइजी आती है, पर ये फोर्टीन एक्स्ट्रा फ्रेम वहाँ पे ऐड करके आपकी फोटो को इतना ज़्यादा अच्छा कर देता है कि बिल्कुल भी नॉइज आपको नजर नहीं आती। तो दोस्तों यहाँ पे इन दोनों फोटो को आप देख सकते हो, मैंने जिन्हें बिल्कुल अंधेरे में लिया और ये कितनी ज़्यादा अच्छी आई है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं इस फोन की गेमिंग परफॉर्मेंस की। तो गेमिंग ये इतनी कमाल की करता है ना, मतलब इतना सा भी लैग देखने को नहीं मिलेगा आपको। अब यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर हमें कॉपर ट्यूब कूलिंग देखने को मिलती है, जिससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा आपका फोन कूल रहता है, हीट नहीं करता है। और दोस्तों अगर आप पबजी बहुत ज़्यादा खेलते हैं तो उसके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है। तो आपको किसी भी तरह के यहाँ पे ग्राफिक में कॉम्प्रोमाइजेस हो गए या फ्रेम में कॉम्प्रोमाइजेस देखने को नहीं मिलेगा, एटलीस्ट मुझे तो कहीं भी देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गेमिंग जो है कितनी ज़्यादा स्मूथ हो रही है। और गेम मोड भी अगर आप यूज़ करते हैं ना इसका, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आपको किसी तरह का कोई डिस्टर्बेंस बीच में नहीं होगी, किसी का फ़ोन आ रहा है, मैसेज आ रहा है, आप सारी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं। अब दोस्तों इस फ़ोन की अगर मैं बात करूँ तो ये फ़ोन जो है मैंने आपको बताया कि दो वेरिएंट में अवेलेबल है, eight G B one twenty eight G B जिसकी कीमत है सत्ताईस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, दूसरा है eight G B two fifty six G B जो है इकतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का। अब दोस्तों इस प्राइस रेंज के अंदर अगर मैं प्लस पॉइंट की बात करूँ तो फ़ोन में काफ़ी सारी चीज़ें हमें अच्छी मिल जाती हैं।
Camera इसका काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट मैं कहूँगा, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, काफ़ी प्रीमियम फील होता है। तो आप इन दोनों प्राइस रेंज के हिसाब से जो आपको सूट करता हो आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। कलर दो मिलते हैं इसमें, एक Piano Black है, एक Mystic Silver है, पर मेरे ख्याल से Mystic Silver ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। उसके अलावा दोस्तों ये फ़ोन पंद्रह मई से अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और जितने भी ऑनलाइन स्टोर्स हैं वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा और ऑफलाइन भी जो आपके स्टोर्स हैं वहाँ पे ये आपको मिलने लगेगा। तो आप इसको वहाँ से जाकर परचेज़ कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस फ़ोन के बारे में दोस्तों अगर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं या आपके क्या ओपिनियन, आपको ये फ़ोन कैसा लगा है तो मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और दोस्तों इस फ़ोन की और भी डिटेल और इसके सारे लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो खैर दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो यहीं तक थी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, इस तरह की और वीडियोस के लिए शेयर करें। तो फिर जल्दी ही मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में और तब तक के लिए take care and bye bye.